bigg boss 17 के फाइनल वीक में वाइल्ड कार्ड कॉन्टेस्टेंट बनकर घर में आई अदाकारा ayesha khan को करारा झटका लगा। बीच शो में munawar faruqui की पोल पट्टी खोलने के मकसद से आई ayesha khan ने उन पर टू टाइमिंग का आरोप लगाया था, जिसे देख लोग दंग रह गए। इसके बाद ayesha khan शो के दौरान munawar faruqui से ही प्यार और नफरत दोनों दिखाती दिखीं, जिसके बाद उनका गेम लोगों को कंफ्यूज कर गया। अब जैसे ही ayesha khan ने घर से बाहर कदम रखा तो भी उनका पहला हमला munawar faruqui के लिए ही रहा। ayesha khan ने बेघर होने के बाद सबसे पहले पोस्ट कर munawar faruqui पर निशाना साधा है। ayesha khan ने munawar faruqui के लिए क्या लिखा? ayesha khan ने बेघर होने के बाद सबसे पहली इंस्टा स्टोरी पर फैंस को एक लंबा नोट लिख उन्हें शुक्रिया अदा किया है। एंटरटेनमेंट न्यूज वर्ल्ड में वायरल हुई ayesha khan ने इस पोस्ट में लिखा, ये एक मुश्किल सफर रहा, उतार चढ़ावों से भरा, लेकिन मैं आपके मिले बेपनाह प्यार और समर्थन को लेकर बेहद खुश हूँ। ये आप लोगों के बिना संभव नहीं था। कर्ज से भरी और आपके प्यार के लिए हमेशा के लिए आभार व्यक्त करती हूँ। जिंदगी सौंप दी है आपके हाथों में, बस आपका प्यार चाहिए। और हाँ, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, ढेर सारा प्यार। ayesha khan अदाकारा ayesha khan के इस इंस्टा स्टोरी पर लिखे नोट को लोग munawar faruqui से जोड़कर देख रहे हैं। घर के अंदर munawar faruqui ने अपनी जिंदगी को लेकर कुछ भी खास खुलासा नहीं किया। munawar faruqui ने शो के दौरान नाजिला सीताशी को पहले अपनी गर्लफ्रेंड बताया था। आयशा के आने के बाद वो बैकफुट पर दिखे और नाजिला से ब्रेकअप का खुलासा किया। बाद में वो ayesha khan से भी कन्नी काटते दिखे। साथ ही munawar faruqui ने ayesha khan के गंभीर और सनसनीखेज आरोपों का खुलकर जवाब नहीं दिया, जिसकी वजह से munawar faruqui को पर्सनालिटी फैंस को भी कंफ्यूज कर गई है। उनके इन आरोपों का जवाब munawar faruqui बाहर आकर देते हैं या नहीं, ये तो खैर देखने वाली बात होगी। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।